तो चलिए दोस्तों फिर शुरू करते हैं। यहाँ पर आज का BTST किस हिसाब से रहेगा और एग्जैक्टली सेम चीज़ जो हम लोगों ने कल रात को डिस्कशन किया था टू ब्रेकआउट stocks में, वही यहाँ पर हुआ। ठीक है, कल के BTST में कुछ खास नहीं था क्योंकि market रेंज में था। मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि इन दी एंड अगर जब भी market कुछ एक स्पेसिफिक दिखाएगा, कुछ कंफर्मेशन देगा, तो उसका अपडेट आपको Telegram पर मिल जाएगा, पर कोई दिक्कत नहीं है। Telegram पर जितने लोग भी हमारे साथ हैं, तो Telegram का लिंक कहाँ पर है, नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मॉर्निंग में हम लोगों ने यहाँ से जो एक रिवर्सल आया था, अगर आप देखोगे निफ्टी बैंक में 51,200 से जो 51,500 आया, एग्जैक्टली मोमेंटम हमने कैप्चर किया, उसमें हमारे स्टूडेंट्स से काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बुक किया। उसके बाद हमारे एनालिसिस पे आया जुबिलेंट फूड। और रही बात ये जो हमने इतना बड़ा जो कैप्चर किया मोमेंटम, उसका जो साइकोलॉजी वीडियो है वो मैं आप लोगों के लिए बना दूंगा। सो, शाम को साढ़े चार बजे आपको मिल जाएगी उस ट्रेड की साइकोलॉजी। तो मेक श्योर पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना ताकि मुझे देख के पता चले कि कितने लोग इंटरेस्टेड है सीखने में, साइकोलॉजी सीखने में, एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। उसके बाद जुबिलेंट फूड लिया, जुबिलेंट फूड भी हमें टू थाउजेंड पर लॉट के आसपास दिया। एंड उसके बाद यहाँ पे देखोगे ना, एक साइकोलॉजी देखो यहाँ पे क्या लिखा है, ठीक है, हमने तीन अच्छे प्रॉफिट यहाँ पे बुक कर लिए। ठीक है, साइकोलॉजी आपको कांस्टेंट कैपिटल बनाना चाहिए और ताकि आपको ज़्यादा ट्रेड नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर कैपिटल पैनिक में लूज़ कर जाएगा तो फिर ये जो जितनी भी सारी साइकोलॉजी आप जाके रीड कर लेना, ठीक है, आपको समझ में आ जाएगा। तो Telegram का लिंक कहाँ पे, नीचे कमेंट बॉक्स में भी। तो मेक श्योर जितने लोगों को साइकोलॉजी चाहिए मुझे कमेंट में एक हार्ट बता दीजिए ताकि मुझे पता पड़ जाए। एंड यहाँ पे let's add eight to ten subscriber from this video. And daily रात को दस बजे लाइव स्ट्रीम होता है, तो मिलते हैं वहाँ पर, मिलेंगे। तब तक के लिए यहाँ पर अब एनालिसिस समझ लेते हैं। देखो सबसे पहले अगर आपका यहाँ पे देखोगे तो 51,600 market ने कल यहीं इसी पॉइंट पे जो क्लोजिंग दी थी, एंड यहीं से ही market टू टाइम्स कोशिश कर रहा है सेलिंग का। तो मतलब इधर आपके क्या है, सेलर जोन आ गए, मतलब ये आपका सप्लाई जोन है, सप्लाई जोन आ चुका है। और ये 51,400 जो बहुत लंबे टाइम से एनालिसिस कर रहे हैं, तो ये आपका डिमांड जोन यहाँ पर बना हुआ है। अगर आज के दिन में अभी market खत्म होने में थोड़ा सा टाइम बाकी है, तो 51,400 के नीचे अगर क्लोजिंग आ जाती है तो हम लोग क्या है, थोड़ा व्यू हमारा नेगेटिव हो जाएगा, क्योंकि डिमांड जोन अगर क्लोजिंग प्राइस ब्रेक कर देता है तो हमारे लिए एक डाउनफॉल हो जाएगा, जिसमें हमारा पिक रहेगा 51,200, जहां तक हमारा एक्सपेक्टेशन है तो 51,200 का हमारा पिक रह सकता है। अगर 51,600 के ऊपर आ जाता है तो फिर हम लोगों का जो डिसीजन है वो इन दी एंड देखते हैं क्लोजिंग कहाँ पे आएगी, तो Telegram पे मैं अपडेट दे दूंगा, तो वहां पर जिसका लिंक कहाँ पर है, कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। रही बात निफ्टी फिफ्टी की भी, तो निफ्टी फिफ्टी में भी देखेंगे तो ऊपर से अगर ध्यान से देखोगे तो निफ्टी फिफ्टी स्लोली स्लोली नीचे ड्रैग कर रहा है। ठीक है, ये निफ्टी बैंक था, निफ्टी फिफ्टी यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ मैं, यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी लोड लेने में टाइम लेता है क्योंकि ऑब्वियसली बात है बड़ा स्लो स्लो चलता रहता है ना, इसकी वजह से। अब बात कर लेते हैं निफ्टी फिफ्टी का। यहाँ से नीचे से एक मस्त ट्रेंड लाइन आ रही थी, आज इसने बहुत लंबा यहाँ पे क्या हुआ, ब्रेकडाउन दे दिया। ब्रेकडाउन देने के बाद देखोगे 21,800 जो ये बार बार प्रोटेक्ट कर रहा था, तो twenty four thousand, sorry, 24,800 बार बार प्रोटेक्ट कर रहा था, मतलब ये आपका क्या हो गया, अब सप्लाई जोन हो गया। जब सप्लाई जोन यहाँ पर हो गया तो आप यहाँ पे देखोगे तो जिधर से बाउंस बैक आया था 24,700 और 680 का लेवल, ये है आपका डिमांड जोन। अगर ये चीज़ पूरी अच्छे से सीखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में Telegram के नीचे ही आपको कोर्स का लिंक मिल जाएगा, वहाँ आके पूरा कंप्लीट सीख सकते हो। तो ऊपर सप्लाई जोन है, नीचे डिमांड जोन है। तो निफ्टी फिफ्टी एक क्या है, रेंज में जा रहा है। अगर इसके नीचे ब्रेक करेगा तो ही हमें एक बड़ा मोमेंटम देखने मिलेगा, वरना हम लोग बिना डिमांड और जब तक सप्लाई जोन ब्रेक नहीं होता हम लोग एंटरटेन नहीं करने वाले market को। और रही बात नायका की, तो नायका आज हम लोगों ने बुक कर लिया। कितने पे बुक किया, 203.80 के आसपास हमने बुक किया। ये नायका आज कितना मस्त शूट दिया। जितने लोगों ने कैप्चर किया, make sure hit the like button and subscribe button. और बाकी आप क्या सीखना चाहते हैं let me know in comments. ऐसे ही साइकोलॉजी सीखते रहोगे, समझते रहोगे तो आगे बढ़ते रहोगे। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट एनालिसिस में। Thank you, मिलते हैं Telegram पे।